नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आप सभी लोगों का एक बार फिर से प्रबंधन की इस क्लास में स्वागत करता हूँ। आज अपनी जो क्लास है वो दसवीं क्लास होगी, है ना दोस्तों। नए वर्ष की भी आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। इसी के साथ आप सभी लोग जो भी इसको देख रहे हैं, जल्दी से आप लोगों का सिलेक्शन हो जाए, जिसके लिए आप लोग इतना प्रयास करते हैं। और मैं एक ही बात कहना चाहूँगा दोस्तों, मेहनत का कोई विकल्प नहीं है, है ना। कुछ भी हो, आदमी कहता है शॉर्टकट ये वो सब बेकार की बातें हैं। अगर आप संघर्षरत हैं, मेहनत में हैं, तो एक ना एक दिन आप लोगों के लिए सफलता जरूर मिलेगी। चलिए दोस्तों, तो अपन शुभारंभ करते हैं आज अपनी इस दसवीं क्लास का। अभी इसके पहले जो आठ क्लासें हुई हैं वो चार ऑप्शन वाली थी। अब ये जो क्लासें हो रही हैं वन लाइन वाली हैं। प्रत्येक क्लास में आप लोगों के लिए सौ क्वेश्चन मिलेंगे और जल्दी ही अपन जो थ्योरी की क्लास है उसको चालू करने वाले हैं, है ना। जैसे ही आप इन सब लोगों को देख लेंगे, अच्छे से आपके दिमाग में आ जाएगी। जब थ्योरी की क्लास होगी तो ये सब आपके लिए क्लियर होता हुआ चलेगा। चलिए, सबसे पहला ये, उपभोक्ता की सार्वभौमिक सत्ता किस अर्थव्यवस्था से प्राप्त होती है? उपभोक्ता की सार्वभौमिक सत्ता किस अर्थव्यवस्था से प्राप्त होती है? तो पूंजीवादी, ठीक है। किससे प्राप्त होती है? पूंजीवादी। नियोजन नियंत्रण का कौन सा पक्ष होता है? तो व्यवहारिक। हमारे टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ना है दोस्तों, क्योंकि वहां पे आपको इस प्रकार की जो पीडीएफ है वो काफ़ी सारी मात्रा में मिल रही है और वो सभी जो एग्जाम से रिलेटिव हैं, तो आप लोग जरूर जुड़ जाएं, है ना। नेतृत्व किसका स्रोत होता है? तो अभिप्रेरणा का। किसका स्रोत होता है? अभिप्रेरणा का। गैर वित्तीय प्रेरणा कैसी होती है? तो मानसिक होती है। गैर वित्तीय प्रेरणा कैसी होती है? मानसिक। समविच्छेद विश्लेषण क्या होता है? नियंत्रण तकनीक। समविच्छेद विश्लेषण क्या होता है? तो नियंत्रण तकनीक, ठीक है। निजीकरण किसका उपाय है? तो सार्वजनिक क्षेत्र के विनिवेश का। किसका उपाय है? सार्वजनिक क्षेत्र के विनिवेश का। पद सोपान किसकी महत्वपूर्ण विशेषता है? प्रशासकीय संगठन की। किसकी? प्रशासकीय संगठन की। पद सोपान किसकी महत्वपूर्ण विशेषता है? प्रशासकीय संगठन की। इन सभी को अपन लोगों ने उन प्रश्नों में पढ़ रखा है, ठीक है। नियंत्रण किस प्रकार की प्रक्रिया है? एक सतत प्रक्रिया है। नियंत्रण बिल्कुल सतत प्रक्रिया है। अगर आप बार बार नियंत्रण रखते हैं तो आपके कार्य अच्छे से होते हैं, है ना। तो नियंत्रण किस प्रकार की एक किस प्रकार की प्रक्रिया है? तो एक सतत प्रक्रिया है। प्रतिफल दर में परिवर्तनशीलता को किस रूप में माना जाता है? जोखिम की माप के लिए मापदंड का सहारा लिया जाता है, ठीक है। प्रतिफल दर में परिवर्तनशीलता को किस रूप में माना जाता है? तो जोखिम की माप के लिए मापदंड का सहारा लिया जाता है। किसका? कार्यमान का। किसका? कार्यमान का।
कार्यमान का। जोखिम की माप के लिए मापदंड का सहारा लिया जाता है कार्यमान का। ये किस रूप में मानी जाती है, अब इसका आंसर पता पड़ेगा अपन, ठीक है। श्रमिकों को उत्साह के साथ कार्य करने को प्रेरित करना क्या कहलाता है? अभिप्रेरणा। अभिप्रेरणा मैंने बताया था आपके लिए, इसी को हम बोलते हैं मोटिवेशन। महाजन एवं साहूकार कौन सी मुद्रा में प्रमुख अंग हैं? तो असंगठित। किसमें है? असंगठित। नेता के द्वारा प्रतिनिधित्व किए जाने वाले समूह के अन्य सदस्य क्या कहे जाते हैं? तो अनुयायी। पिछली क्लास में अपन ने चर्चा की थी अनुयायी पे, ठीक है। वह धनराशि जो लाभ से नियमित रूप से कंपनी के शेयर धारकों को नगद रूप में भुगतान की जाती है क्या कहलाती है? तो लाभांश। क्या कहलाती है? लाभांश। लोगों का समूह लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए एक साथ काम करता है जिसकी संरचना बहुस्तरीय होती है। किसकी होती है? तो संगठन की। संगठन पर काफी चर्चा की कर ली अपन लोगों ने, एक बार और देख लीजिए। लोगों का समूह बिल्कुल लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए एक साथ काम करता है जिसकी संरचना बहुस्तरीय भी होती है, है ना, उच्च स्तरीय होगी, मध्य स्तरीय होगी, निम्न स्तरीय होगी, तो क्या कहलाएगा? संगठन। ठीक। वित्तीय प्रबंधन का मूल्य उद्देश्य है संपत्ति, ठीक है, अधिक दर में परिवर्तनशीलता। अब देखिए इसको ऐसे समझिए, वित्तीय प्रबंधन का मूल उद्देश्य क्या है? संपत्ति, संपत्ति की अधिकता, की अधिकता, संपत्ति की अधिकता, तो ये इसके लिए है। अब ये यहाँ से अलग से आ गया है ना, अधिकता। परिवर्तनशीलता किस रूप में जानी जाती है? तो जोखिम। परिवर्तनशीलता यहाँ से दूसरा प्रश्न है, ठीक है, ये नहीं है, समझिए। वित्तीय प्रबंधन का मूल उद्देश्य क्या है? संपत्ति की अधिकता। परिवर्तनशीलता किस रूप में जानी जाती है? तो जोखिम। किस रूप में जानी जाती है? जोखिम। इसी प्रकार वो पहला वाला प्रश्न था, उसको आप लोग देख लीजिएगा। प्रबंधन लेखांकन है भविष्य के लिए लेखांकन। प्रबंधन लेखांकन क्या है? भविष्य के लिए लेखांकन, ठीक। हम्म जब कोई कंपनी उसकी आय नियत राशि को प्रतिशत प्रदान करती है तब क्या कहलाती है? लाभांश भुगतान अनुपात नीति। जब कोई कंपनी उसकी आय नियत राशि को प्रतिशत प्रदान करती है तब क्या कहलाती है? लाभांश भुगतान अनुपात नीति। ये दरअसल दोस्तों टाइपिंग की समस्या है और कभी-कभार एडिटिंग करने में गलतियां हो जाती हैं। वो जो नया लड़का है तो उसके चक्कर में ये थोड़ा हो गया, उसने ढंग से ध्यान नहीं दे पाया वो, इसलिए यहाँ पर आप लोग समझ जाइएगा। संपत्ति की अधिकता है, यहाँ से ये दूसरी बात लाइन है। जब आपको इसकी पीडीएफ मिलेगी तो उसमें क्लियर लिखा रहेगा, ठीक है, ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। पूर्वानुमान तकनीकों में अतीत के स्टाफ स्तर का प्रयोग भविष्य के मानव संसाधन आवश्यकता के प्रक्षेपण में किया जाता है। तो काल श्रेणी विश्लेषण, किसमें? काल श्रेणी विश्लेषण।
फिर से सुन लीजिए, पूर्वानुमान मतलब तकनीकों में अतीत के स्टाफ स्तर का प्रयोग, जो पुराने लोग हैं उनका प्रयोग भविष्य के मानव संसाधन आवश्यकता के प्रक्षेपण में किया जाता है। क्या कहेंगे? काल श्रेणी विश्लेषण। ठीक है, चलिए, वित्तीय प्रबंधन का मूल्य उद्देश्य क्या है? संपत्ति अधिकतमकरण। क्या है? संपत्ति अधिकतमकरण। पालन किए जाने वाले नियम और प्रक्रिया के साथ नौकरी की मांग की करण की प्रक्रिया क्या कहलाती है? औपचारिक प्रक्रिया। पालन किए जाने वाले नियम, बिल्कुल नियम का पालन किया जा रहा है, उसी नियम के साथ में नौकरी में नियुक्तियां हो रही हैं, तो वो औपचारिक प्रक्रिया है। अनौपचारिक प्रक्रिया कहाँ होती है कि कोई नियम नहीं है, हमने देखा कि बंदा सही है, काम अच्छा कर रहा है, रख लिया। या फिर दूसरा कंडीशन क्या होती है कि वो जिसको हम रख रहे हैं को हमारा, हम अपने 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 लाभ के लिए रख लिया हो, या हमारे कोई परिवार का सदस्य हो, भले उसको काम आता है नहीं आता है, वो अनौपचारिक बातें हो जाती, अनौपचारिक प्रक्रिया हो जाएगी। औपचारिक का मतलब इस नियम से चाहे वहां कोई भी आ जाए, तो ये क्या हो जाएगा? औपचारिक। कंपनी के ईबीआईटी और शेयर धारकों के लिए उपलब्ध आय के बीच वस्तु को किस रूप में जाना जाता है? वित्तीय प्रवाह अक्षमता। कंपनी ईबीआईटी और शेयर धारकों के लिए उपलब्ध आय के बीच वस्तु को किस रूप में जाना जाता है? तो वित्तीय प्रवाह क्षमता। वित्तीय प्रवाह क्षमता, यहां पर प्रवाह क्षमता है, याद रखिएगा, वित्तीय प्रवाह क्षमता। बोनस शेयर जारी किए जाते हैं मौजूदा कर्मचारियों को मुफ्त में। बोनस शेयर होता है ना भैया, बोनस मिल गया उनके लिए, तो जो कर्मचारी हैं उनके लिए वो मुफ्त में दिए जाते हैं, ठीक है, ताकि एक तरीके से प्रोत्साहन होता है, ताकि वो लोग और जो अपना कार्य कर रहे हैं उन कार्यों को और अच्छे से करें। वे कर्मचारी कौन होते हैं जो संगठन में अन्य लोगों की ओर से अवैध या अनैतिक आचरण का खुलासा करेंगे? तो मुखबिर, मुखबिर, मुखबिर को अपन एक बात और बोलते हैं विहिसलोबिर, विहिसलोबिर, ठीक है, याद रखिएगा। अधिकतर पूंजी निवेश के लिए मूल्य मान के लिए अधिमान्य तकनीक क्या है? तो निर्वात वर्तमान मूल्य। अधिकतर पूंजी निवेश के लिए मूल्य मान के लिए अधिमान्य तकनीक क्या है? तो निर्वात वर्तमान मूल्य, ठीक है। समाज अपनी आवश्यकता को पूरा करने के लिए कौन सा संगठन बनाता है? तो व्यवसाय। समाज अपनी आवश्यकता को पूरा करने के लिए कौन सा संगठन बनाता है? व्यवसाय। बिल्कुल, व्यवसाय से धन आएगा, आपकी आवश्यकताएं पूरी होंगी, है ना। अति सार्थक लागत मूल्य ह्रास घटाने के बाद एक स्थायी परिसंपत्ति का मूल्य कहलाता है लिखित मूल्य। अति सार्थक लागत हमने घटा दी, उसका मूल्य ह्रास, तो उसके बाद जो स्थायी परिसंपत्ति है उसका मूल्य क्या कहलाएगा? तो उसका मूल्य कहलाएगा लिखित मूल्य, ठीक है।
मार्केटिंग विपणन में केंद्र बिंदु कौन होता है? ग्राहक। बिल्कुल, जब भी मार्केटिंग विपणन या मार्केटिंग व्यापार की बात चलेगी तब जो मुख्य बिंदु है वह होता है ग्राहक, क्योंकि ग्राहक को ही खुश रखना है, क्योंकि अगर ग्राहक खुश रहेगा तो अपने आप भैया वो सामान लेगा। तो ग्राहक की खुशी या ग्राहक की संतुष्टि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। कार्यवर्तन क्या होता है? अंतः कार्य प्रशिक्षण की विधि। कार्यवर्तन क्या होता है? अंतः कार्य प्रशिक्षण विधि। किसने विपणन मिश्रण शब्द को प्रतिपादित किया? तो फिलिप कोटलर। किसने विपणन मिश्रण शब्द को प्रतिपादित किया? Philip Kotler. निर्णायक प्रसंग प्रविधि क्या है? मूल्यांकन विधि। निर्णायक प्रसंग प्रविधि क्या है? तो मूल्यांकन विधि। एकल प्रयोग योजना क्या है? विशिष्ट लक्ष्यों को प्राप्त करने की योजना। एकल प्रयोग योजना क्या है? विशिष्ट लक्ष्यों को प्राप्त करने की योजना। भावात्मक घटक किससे संबंधित है? भावना तथा संवेग से। किससे? भावना तथा संवेग से। तुलना प्रक्रिया के रूप में कौन सी तकनीक परिभाषित होती है? बैच मार्किंग। तुलना प्रक्रिया के रूप में कौन सी तकनीक परिभाषित होती है? तो बैच मार्किंग। कौन सी होती है? बैच मार्किंग। एक व्यवसाय में किसके द्वारा मिली प्रतिक्रिया महत्वपूर्ण है? ग्राहक। देखिए फिर आ गया, ग्राहक ही केंद्र में रहेगा। एक व्यवसाय में किसके द्वारा मिली प्रतिक्रिया महत्वपूर्ण है? ग्राहक। मान लो अगर ग्राहक ने रेटिंग में वन रेटिंग दे दी तो फिर वो जो प्रोडक्ट है वो आगे नहीं बढ़ पाता। फाइव रेटिंग दे दी, प्रोडक्ट आगे बढ़ेगा। तो जो ग्राहक की प्रतिक्रिया है व्यवसाय में, व्यापार में, वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आज हम देखते हैं वैश्वीकरण हो चुका है, पूरा विश्व एक बाजार के तले है, वहाँ पे ग्राहक सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप चाहे कहीं पे भी देख लें, चाहे अपन इसी की बात कर लें, यूट्यूब की बात कर लें, कहीं पे भी देख लें, तो ग्राहक सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, है ना। चाहे अमेज़न पे देख लें या अन्य किसी भी कंपनियों में देख लें, वो ग्राहक को संतुष्ट करते हैं। अब आप देखिए, पहले जो अपन सामान वगैरह लेते थे तो अपन को दूर जाना पड़ता था, अब आपके घर में सामान आता है। इसके अलावा कोई शिकायत होगी तो छः सात दिन में सामान वापस भी हो जाता है आपका। बहुत सारे में तो पूरे के पूरे पैसे ही वापस हो जाते हैं, है ना। तो आप देख रहे हो ना, तो ग्राहक इसमें महत्वपूर्ण है। सामाजिक आविष्कार लक्ष्यों को पूरा करना समूह प्रयास है, संगठन की विशेषता। सामाजिक आविष्कार लक्ष्यों को पूरा करना समूह प्रयास है, मतलब संगठन की ये विशेषता है, सामाजिक आविष्कार लक्ष्यों को पूरा करना। ठीक, पूंजी लागत किस रूप में प्रयुक्त होती है? मूल्यांकन साधन के रूप में। पूंजी लागत किस रूप में प्रयुक्त होती है? मूल्यांकन साधन के रूप में।
दीर्घकालिक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए संगठन की समझ स्तर कार्यवाही योजना होती हैं। रणनीतियां दीर्घकालिक लक्ष्यों को प्राप्ति के लिए, जो दीर्घकालिक लक्ष्य होते हैं, दीर्घकालिक का मतलब होता है जो लंबे लक्ष्य हैं या लंबा समय उनमें लगेगा, उनके लिए रणनीतियां ही काम में आती हैं। एक रणनीति बनाई जाती है कि भैया हाँ इस समय हम ये करेंगे, फिर इसके बाद ये करेंगे, फिर ये चलता रहेगा, तो वही होती है दीर्घकालिक एक तरीके से रणनीतियां। इनको बनाता कौन है? अपन लोगों ने पिछली क्लासों में काफी बार देख लिया है, जो उच्च स्तर के अधिकारी होते हैं, है ना, या कह सकते हैं संगठन में जो पहला चरण होता है या पहला जो ऊपर शीर्ष पे बैठे हुए अधिकारी होते हैं, शीर्ष पर बैठे व्यक्ति होते हैं, वो ही इन रणनीतियों को चलाते हैं। इन रणनीतियों का पालन कौन करता है? उनका पालन जो मध्य स्तर के हैं और जो निम्न स्तर के हैं वो सब लोग करते हैं। ठीक है। ESOP का विस्तृत रूप क्या है? Employ stock option plan. ESOP का विस्तृत स्वरूप क्या है? Employ stock option plan. केंद्रीय बिंदु ऊपर प्राधिकरण का संकेंद्रण है। केंद्रीकरण का किसका है? केंद्रीकरण का। केंद्रीय बिंदु ऊपर प्राधिकरण का संकेंद्रण है, केंद्रीकरण का। व्यापार की तरलता का सूचक होता है वर्तमान अनुपात। व्यापार की तरलता का सूचक होता है वर्तमान अनुपात। लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए चुनिंदा फैसलों को अपनाना क्या होगा? कार्यनीति या रणनीति? बिल्कुल, लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए चुनिंदा फैसलों को अपनाना कार्यनीति या रणनीति है। अगर आप गौर से देखें तो अभी अपन ने रणनीति पर चर्चा की इससे चार पांच प्रश्न पहले, तो रणनीति वहां भी सही थी, रणनीति यहां भी सही है। ये आप लोग अपने मन से जब देखेंगे तो पूरे प्रश्न को समझ जाएंगे। ठीक है। नकदी वस्तु सूची पूर्ण तत्व क्या होते हैं? ये सब चालू परिसंपत्तियां हैं। नकदी वस्तु, सूची पूर्ण तत्व, ये सब जो है ये चालू परिसंपत्तियां हैं। सत्य व्यवहार विश्लेषण क्या है? विकास विधियों का प्रकार। सत्य व्यवहार विश्लेषण क्या है? तो विकास विधियों का प्रकार। प्रारंभिक स्टॉक प्लस खरीद, प्रारंभिक स्टॉक प्लस खरीद, सुनिएगा, माइनस अंतिम स्टॉक प्लस प्रत्यक्ष लागत। अब इसको ऐसे समझिए, यहां पर प्लस है, प्लस खरीद माइनस अंतिम स्टॉक प्लस प्रत्यक्ष लागत बराबर विक्रय सामग्री की लागत। ठीक है, और यहां पर क्या है? बराबर। कभी कभार प्रश्न इसी तरीके से आ जाते हैं, इसको डालने का यही कारण था कि जब हम प्लस देखेंगे तो बहुत सारे लोग सोचते हैं ये प्लस कहाँ से आ गया। कभी कभार प्रश्न ऐसे आ जाते हैं, इसलिए हमेशा याद रखिएगा जब आप जागरूक रहेंगे, अगर ध्यान से देखेंगे तो इन प्रश्नों को भी हल कर लेंगे। अब यहाँ पर अगर प्लस लगा होता दोनों तरफ और यहाँ बराबर, तो आप तुरंत समझ जाते, लेकिन मान लो प्लस नहीं लिखा, कभी कभार ऐसा करते हैं कि वो प्लस लिख देते हैं, तो हमको इसको समझना पड़ेगा। ठीक है, चलिए, भौतिक पर्यावरण के लिए फायदेमंद और पारिस्थितिकीय सुरक्षित उत्पाद और गतिविधि को बढ़ावा देने के रूप में किया जाने वाला विपणन, हरित विपणन। सुनिएगा, भौतिक पर्यावरण, पर्यावरण आ गया, बिल्कुल ध्यान में आ जाना चाहिए, फायदेमंद के लिए पर्यावरण का फायदा, पारिस्थितिकी सुरक्षित, पारिस्थितिकी तंत्र को सुरक्षित की बात चल रही है, और गतिविधियों को बढ़ावा देने वाला विपणन, तो बिल्कुल हरित विपणन कहलाता है। ठीक है, हरित विपणन, हरित विपणन, आप हरित क्रांति आप लोगों ने नाम सुना होगा।
अगर आप लोगों को पता हो कि हरित क्रांति के जनक कौन थे तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। वातावरण निगरानी पर जोर देना, प्रवाह का आकलन करना, आवश्यकता अनुसार उन योजनाओं में परिवर्तन करना। क्लियर? चलिए, रणनीतिक नियंत्रण, परिसंपत्ति एवं देनदारी और पूंजी का विनियोग किसका विवरण है? तुलन पत्र बैलेंस शीट का। रणनीतिक नियंत्रण, परिसंपत्ति एवं देनदारी और पूंजी का विनियोग किसका विवरण है? तो तुलन पत्र बैलेंस शीट का। किसका है? तुलन पत्र बैलेंस शीट का। कार्य विशेषज्ञता का प्रमुख कार्य क्या है? कार्य कुशलता को बढ़ाना। कार्य विशेषज्ञता का मुख्य कार्य क्या है? तो कार्य कुशलता को बढ़ाना। एक अच्छी विपणन योजना, एक अच्छी विपणन योजना दूरदर्शिता और क्या प्रदान करती है? दिशा। दूरदर्शिता तो प्रदान करेगी ही, साथ साथ वो दिशा भी प्रदान करेगी। क्लियर? प्रशिक्षण द्वारा उपयुक्त उपकरण कार्य में उपयोग लाए जाने वाले उपकरण हैं। कौन से हैं? वेस्टिब्यूल प्रशिक्षण। कौन सा प्रशिक्षण? वेस्टिब्यूल प्रशिक्षण। अगर उत्पाद का लाभ मार्जिन कम हो जाता है तब बिक्री राजस्व बढ़ जाता है, तो ऐसे उत्पाद की मांग को कहा जाता है मूल्य प्रत्यस्थता। क्या कहा जाता है? मूल्य प्रत्यस्थता। अदृश्य स्तर माना जाता है जो प्रबंधन के सर्वोच्च स्तर से खेलते हुए सबसे निचले स्तर पर विस्तृत होता है। समान आदेश वाली श्रृंखला। क्या हो जाएगा? समान आदेश वाली श्रृंखला। फिर से सुन लें, अदृश्य स्तर माना जाता है जो प्रबंधन के सर्वोच्च स्तर से खेलते हुए सबसे निचले स्तर पर विस्तृत होता है। समान आदेश वाली श्रृंखला। जो लक्ष्यों को प्राप्त करने में संरक्षित और सफल हुए हैं, क्या व्यवस्था होती है? तो संगठन। क्लियर? क्या होती है? संगठन। पूंजी संरचना क्या है? पूंजी के विभिन्न स्रोत का संयोजन। पूंजी संरचना क्या है? पूंजी के विभिन्न स्रोतों का संयोजन। डेटा का संग्रह जिसे अलग-अलग लोग अलग-अलग लोगों द्वारा इस्तेमाल किए जाने के लिए डिजाइन किया गया है, कहलाता है डेटाबेस। क्या कहलाएगा? डेटाबेस। ताकत, कमजोरी, अवसर, खतरे का आकलन कौन करता है? स्वेट अप्रोच। कौन करता है? स्वेट अप्रोच। ताकत, कमजोरी, अवसर और खतरे का आकलन कौन करेगा? स्वेट अप्रोच। आमतौर पर छोटा बाजार जो अच्छी तरह से वारत नहीं है, वारत मतलब अच्छी तरीके से मतलब फैला हुआ नहीं है, क्या कहलाएगा? आला बाजार। क्या कहलाता है? आला बाजार। उपभोक्ताओं के लिए निर्माता से एक उत्पाद लाने में शामिल विपणन संगठन के क्रम को इस रूप में निर्दिष्ट किया जाता है, वितरण सारणी के रूप में। किसमें? वितरण सारणी के रूप में। क्षमता मानक है लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उत्पादकता संसाधनों का इस्तेमाल। क्षमता मानक क्या है? लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उत्पादकता संसाधनों का इस्तेमाल। किसका? उत्पादकता संसाधनों का इस्तेमाल।
अब देखिए, किसमें कहा गया है कि व्यक्तिगत और संगठनात्मक आवश्यकताओं के संतुलन के लक्ष्यों के साथ मानव संसाधन की नीति और कार्यप्रणाली एक सार खंड में होना चाहिए? किसमें कहा गया है कि व्यक्तिगत और संगठनात्मक आवश्यकताओं के संतुलन के लक्ष्य के साथ मानव संसाधन की नीति और कार्यप्रणाली एक सर खंड में होना चाहिए? मानव संसाधन दृष्टिकोण। स्पष्ट दूरदर्शिता को अभिव्यक्त करना और संगठन के सदस्य को सक्षम व ऊर्जामयी बनाना कहलाता है नेतृत्व। क्या कहलाता है? नेतृत्व। ऋण और इक्विटी क्या है? व्यापार के लिए निधि। आ जाए ऋण और इक्विटी क्या है, तो ये दरअसल व्यापार के लिए निधि हुआ करती हैं। क्या हुआ करती हैं? निधि हुआ करती हैं। यथार्थवादी होते हैं, शर्मीले होंगे, व्यवहारिक होंगे, स्थिर होंगे। यानी जो यथार्थवादी व्यक्ति होता है उसके अंदर ये गुण होंगे। कौन कौन से? शर्मीला होगा, व्यवहारिक होगा, स्थिर होगा। अब जो कलात्मक व्यक्ति होते हैं उनके अंदर क्या होगी? तो कल्पनाशीलता होगी, आदर्शवादी होंगे और भावनात्मक भी होंगे। यानी कलात्मक व्यक्ति होते हैं, कल्पनाशील, आदर्शवादी, भावनात्मक। अन्वेषी व्यक्ति होते हैं, अन्वेषी जो होंगे यानी खोजकर्ता वाले, तो इनके अंदर विश्लेषणात्मक होगी, विशेषताओं में देखेंगे जिज्ञासु प्रवृत्ति के होंगे और स्वतंत्र होंगे। विश्लेषणात्मक, जिज्ञासु, स्वतंत्र। आप जब उसको पढ़ते होंगे, अगर आप लोगों में से कोई mppsc के बच्चे होंगे तो आप लोगों ने देखा होगा कि जब हम अरस्तु की और प्लेटो की आपस में तुलना करते हैं तो पता पड़ता है कि अरस्तु जो हैं वो कहीं ना कहीं अन्वेषी व्यक्ति हैं और कल्पनाशील वाले प्लेटो हैं। हालांकि हैं एक दूसरे के शिष्य, एक गुरु हैं एक शिष्य हैं, पर एक कल्पनाशील व्यक्ति हैं, एक अन्वेषी व्यक्ति हैं। तो ये वहीं से संबंधित है कि इस प्रकार के व्यक्ति अगर हैं तो उनमें ये ये गुण तो होंगे ही। ठीक, चलिए, पारंपरिक व्यक्ति होंगे, अनुरूप और कुशल। ठीक है, पारंपरिक व्यक्ति या पारंपरिक होते हैं, अनुरूप, कुशल। ठीक, अब देखिए, एक व्यापार के संचालन की लाभप्रद माफ क्या है? आंतरिक प्रतिफल दर। एक व्यापार के संचालन की लाभप्रद दर क्या है? तो आंतरिक प्रतिफल दर। ठीक है, लाभ सह, लाभ सह, ये गलत हो गया, इसको हटा दीजिए ना। जब आपको उसकी पीडीएफ मिलेगी तो उसमें ये चीजें क्लियर हो जाएंगी, इसको हटाइए। वही खाते में जनरल से खाते में डेबिट और क्रेडिट बंधुओं को स्थानांतरित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? प्रविष्टि। वही खाते में या जनरल से खाते में डेबिट और क्रेडिट स्थानांतरित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो प्रविष्टि। डेबिट जो आता है, क्रेडिट जो चला जाता है, किसका नियम है? संपत्ति लेखा का। डेबिट जो आता है, क्रेडिट जो चला जाता है, किसका नियम है? संपत्ति लेखा का। नियोजन क्या है? लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक कार्यवाही को पहले कर लेना। नियोजन क्या है? लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक कार्यवाहियों को पहले कर लेना। याद रखिएगा, ये वाला जो क्वेश्चन है वो गलत है, इस पर ध्यान मत दीजिएगा, ठीक है। कौन कौन से? ये तीसरा और चौथा, ये ठीक है, तीसरा और चौथा, इन दोनों को हटा दीजिए। ये पीडीएफ में आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है, ये करेक्ट करके मिलेंगे। चलिए दोस्तों, तो आज की जो क्लास है समाप्त होती है, है ना। हम मिलेंगे अब नेक्स्ट क्लास में उन्हीं इसी प्रकार सौ प्रश्नों को लेके। हाँ दोस्तों, टेलीग्राम पे ज़रूर जुड़ जाएं, क्योंकि टेलीग्राम पे जुड़ने से आप लोगों को इनकी पीडीएफ मिल जाएगी। वहाँ पे काफ़ी सारी पीडीएफ हैं, जैसे कि कंप्यूटर की है ना, विज्ञान की काफ़ी सारी पीडीएफ है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली क्लास में। नमस्कार।